आज आई Smart Rasoi में बनाएंगे बप्पा का प्रिय भोग modak recipe. ट्रेडिशनली modak को स्टीम्ड करके बनाते हैं, पर आज ganeshchathurthispecial में हम बनाएंगे fried modak. Friends, मैं ममता आप सभी को स्वागत कर रही हूँ आई Smart Rasoi में। फ्रेंड्स, अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, क्योंकि इस चैनल में सिंपल और लाजवाब रेसिपीज डालती रहती हूँ। तो चलिए बनाते हैं गणपति जी का प्रिय भोग modak. इसे बनाने के लिए मैं ले रही हूँ एक कटोरी आटा। इसमें डाल रही हूँ आधी कटोरी मैदा। अब इसमें डाल रही हूँ तीन बड़े चम्मच तेल, जिससे modak खास्ता बने। अब इसे अच्छी तरह मिला लेते हैं। ये देखिए, आटा और तेल पूरी अच्छी तरह मिल गई है। इसे हम गूंदेंगे और एक सेमी सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। तो हम थोड़ी-थोड़ी पानी डालेंगे और पानी को पूरी अच्छी तरह आटा में मिलाने के बाद ही फिर पानी डालेंगे। एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। ये हमने आटा गूंद कर तैयार कर लिया है। देखिए, इस तरह से आप डो को तैयार करें, ज़्यादा सॉफ्ट ना करें। डो अगर सॉफ्ट हो जाएगी तो modak फिर नरम पड़ जाएगी, क्रंची नहीं रहेगी। आप इस तरह से अगर बनाएंगे तो आप इसे महीनों स्टोर करके रख सकते हैं। ये आटा तैयार हो गई है। अब इसे ढककर रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। तब तक हम स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। ये कढ़ाई को गैस पर रखी हूँ। अब इसमें ले रही हूँ आधी कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट। मैं स्टफिंग को डेसिकेटेड कोकोनट से तैयार कर रही हूँ। ये डेसिकेटेड कोकोनट आपको बाजार में आराम से मिल जाएगी। अब इसमें डाल रही हूँ गुड़, यानी कि जैगरी। मैं इसे गुड़ से बना रही हूँ, जिससे हमारी modak पूरी हेल्दी बनने वाली है। गुड़ में भरपूर मिनरल होती है, तो modak स्वादिष्ट के साथ साथ हेल्दी भी बनेगी। अब इसको लो फ्लेम पर चला रही हूँ। आप चाहें तो फ्रेश नारियल से भी बना सकते हैं। फ्रेश नारियल को आप ग्रेट करके ले सकते हैं, या फिर आपके पास कोकोनट स्क्रैपर है तो स्क्रैप करके ले सकते हैं, या नहीं है तो फिर आप नारियल को स्लाइस कर लें और मिक्सी में डालकर उसे ग्राइंड करके ले सकते हैं। मैं इसमें थोड़ी भी पानी का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। इससे स्टफिंग पूरी ड्राई बनेगी और जब स्टफिंग पूरी ड्राई रहेगी तो modak महीनों खराब नहीं होगी। ये गुड़ में मॉइस्चर रहती है, वही रिलीज होगी और पानी का काम करेगी और नारियल उसी में सिक जाएगी। तो हमारी स्टफिंग पूरी अच्छी तरह से तैयार होगी। अब इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच देसी घी।
और ये थोड़े से कटे हुए बादाम और पिस्ता। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स हो आप ले लें। अब इसे अच्छी तरह चला लेते हैं ताकि ड्राई फ्रूट्स सिक जाए। फ्रेंड्स, बप्पा के प्रसाद के लिए आप modak के अलावा मीठी बूंदी बनाना चाहें तो आप बिना फेल गोल गोल बूंदी बना सकते हैं। ऊपर आई बटन में चेक कर लें या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं वीडियो का लिंक डाल देती हूँ, आप चेक कर सकते हैं। उस वीडियो में मैं पूरी अच्छी तरह से टिप्स और ट्रिक्स के साथ बूंदी बनाने की रेसिपी शेयर की हूँ, जिससे आपकी बूंदी फेल ना हो और पूरी परफेक्टली बने। तो आप ज़रूर देखें। अब इसमें डाल रही हूँ दरदरी कुटी इलायची पाउडर। ये देखिए, नारियल, ड्राई फ्रूट्स सब अच्छी तरह सिक गई है। गुड़ पूरी मिक्सचर में ब्लेंड हो गई है और स्टफिंग पूरी सूखी सूखी और ड्राई है। आप स्टफिंग को ऐसे तैयार करेंगे तो modak नरम नहीं पड़ेगी, क्रंची रहेगी। अब इसे ठंडी होने के लिए इसमें ट्रांसफ़र कर रही हूँ। फ्रेंड्स, मेरी रेसिपीज को आप लोग पसंद करते हो तो आई Smart Rasoi को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब बटन के बगल में देखें जो घंटी है ना, उसे प्रेस कर लें। और ये वाली वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें। चलिए देखते हैं आटे को। इसे मिला लेते हैं और इसके छोटे-छोटे लोई तोड़ लें। अब इसे गोल कर लें। इसे अब बेलेंगे और इसकी छोटी-छोटी पूड़ियाँ तैयार करेंगे। ये लोई में थोड़ी तेल लगाकर मैं ली हूँ। आटा आपकी सेमी सॉफ्ट रहेगी तो आपको डस्टिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिर्फ थोड़ी तेल लगाकर आप आराम से बेल सकते हैं। अब थोड़ी सी स्टफिंग ले लें और इसके बीच में रखें। अब इसे हाथों में लेकर इस तरह से एक ही डायरेक्शन में फोल्ड करें। देखिए, अब सारे पार्ट को एक साथ पकड़कर उसके मुंह को बंद कर लें इस तरह से। ये देखिए, ये तैयार हो गई। ये बेलें। ये रही स्टफिंग और इसे इस तरह से फोल्ड करें।
ये लास्ट पार्ट को इस तरह से फोल्ड करें। अब सारे पार्ट को एक साथ पकड़कर सील करें। ये हो गई तैयार। इसी तरह बनाएं। अब चलिए तलते हैं। तेल को मैंने अच्छी तरह गरम कर ली हूँ। अब फ्लेम को मीडियम कर दें। अब इसमें जितनी मोदकाएं डाल लें। अब इसके ऊपर थोड़े थोड़े गरम गरम तेल को डालें ताकि इसके ऊपर वाली पार्ट भी थोड़ी सिकती रहे। अब इसे पलट पलट कर अच्छी तरह से सेकें। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तब इसे निकाल लें। ये देखिए, ये हो गई। ये तैयार हो गई बप्पा जी का फेवरेट प्रसाद, हेल्दी और swadisht modak. Friends, आने वाली गणेश चतुर्थी के लिए आप सभी को ढेरों बधाइयाँ। प्रभु विघ्नहर्ता हमारे सभी विघ्न को दूर करे, इसी शुभकामना के साथ bye. Happy Ganesh Chaturthi, stay blessed, thank you.